तो क्या ये मांग भारत के लिए, हिंदुस्तान के लिए सही है?
बिल्कुल सही है, क्योंकि भारत तो हिंदू राष्ट्र है ही, इसमें तो कोई दो राय नहीं, सभी जानते हैं। हिंदू कहाँ, हिंदुओं के लिए जगह कहाँ है? पूरी दुनिया में ऐसा कौन सा देश है जहां हिंदुओं का उद्गम हुआ?
अच्छा, आपने जैसे कहा कि भारत हिंदू राष्ट्र है, तो अगर इसको ऑफिशियली घोषित कर दिया जाएगा तो फिर बदलेगा क्या? मतलब अब में और तब में क्या फर्क हो जाएगा?
हाँ देखिए, बदलेगा ये कि फिर हमारी पहचान, जैसे घर आपका है, अब कहा जाए ये आपका घर धर्मशाला हो गया,
हम्म।
जो आए चला आए।
दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव आने वाला है, इसमें आपको क्या लग रहा है कि ये हिंदुत्व का मुद्दा हावी रहेगा या फिर किसकी सरकार बनेगी?
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर बीजेपी मैदान में आ रही है तो उसका मुद्दा क्या रहेगा?
भाई सरकार बनने के लिए तो आप ये समझिए, और कोई दिखता आपको है ही नहीं कोई। कुत्तों को हाथी से कोई दिक्कत नहीं है, कुत्तों को इस बात से दिक्कत है कि इतने लोग इकट्ठा हो गए, हाथी के आगे हाथ जोड़ रहे हैं, हमारा क्या होगा।
<laughs> अच्छा, अब इसी पे बात करते हैं, सनातन के विरोध की बात करते हैं कि इस पूरे प्रकरण के बाद उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने एक आदेश दिया है कि नवरात्र कल से शुरू होने वाले हैं और इस मौके पर जो है जगह जगह पर जो शक्तिपीठ है क्षेत्रीय स्तर पर, वहां पर सांस्कृतिक आयोजन कराए जाएं, रामनवमी के दिन रामायण पाठ कराया जाए और इसको लेकर के सरकार एक लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की भी बात कर रही है।
बिल्कुल। वो कम है, कम है और बढ़ाना चाहिए सरकार को।
हाँ, अब आर्थिक मदद के तौर पे, हाँ, तो ये सब मिला के ये आया है।
हालांकि शुरुआत है तो अच्छी अच्छी बात है, करना चाहिए।
और इस पे जैसे ही ये आदेश आया, इसको लेकर के जो सपा के अखिलेश यादव हैं, उन्होंने कहा है कि इस तरह का काम जो है लोगों को बांटने का काम है, और अगर ऐसी बात है कि आप आयोजन वास्तव में भाईचारा बढ़ाना चाहते हैं, कराना चाहते हैं, तो आप कम से कम दस करोड़ रुपए दीजिए ताकि जो रमजान आने वाला है उसकी भी तैयारी की जा सके अच्छे से। स्वामी प्रसाद मौर्य कह रहे हैं कि आपने कम पैसा दिया, आपको दस करोड़ रुपए देना चाहिए ताकि सभी जो धर्म के लोग हैं उनकी भी तीज त्योहार की तैयारी अच्छे से कराई जा सके। तो क्या ये वास्तव में केवल हिंदू धर्म के लिए कुछ कार्य किया जा रहा है या इन लोगों का ये जो आरोप है इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, इन लोगों के पास अब मुद्दे नहीं है, ठीक है।
हम्म
दूसरे, भारत के, मुझे लगता है कि आज़ादी के बाद सत्तर सालों में पहली बार किसी सरकार ने हिंदुओं के लिए इस तरह का निर्णय लिया।
हम्म
स्वागत है इसका। हिंदुओं ने कभी किसी का विरोध नहीं किया। सबको मालूम है सरकारी खर्चे पर इफ्तार पार्टियां होती थी, कभी किसी हिंदू ने कहा हो कि ये क्यों होता है? नहीं कहा। तब सरकार, तब अखिलेश यादव को याद नहीं आया था कि नवरात्रि भी होती है, हम भी ऐसा कर सकते हैं।
हम्म।
उन्होंने तो कुछ किया नहीं। अब जब कोई कर रहा है तो उसके रास्ते में किस तरह से रोड़ा अटकाया जाए, किस तरह से इनको नीचा दिखाया जाए, तो मुद्दे हैं नहीं इनके पास। ये मुद्दे बनाते हैं और वो भी ऐसे मुद्दे बनाते हैं जिनका कोई आधार नहीं होता है।
अच्छा,
जनता बहुत समझदार है, लोग सब समझते हैं कि जो मुद्दा बनाया गया या मुद्दा है। भाई महंगाई की बात करें तो कोरोना के बाद पूरी दुनिया जो है एक आर्थिक मंदी से गुजरी, ठीक है।
बिल्कुल
भारत भी कुछ तो असर पड़ेगा, लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने पूरे देश को संभाला अच्छी तरह से, योगी जी ने प्रदेश को संभाला। अब कल्पना करिए कि कोरोना भारत में आता, केंद्र में कांग्रेस की गवर्नमेंट होती, प्रदेश में सपा की गवर्नमेंट होती, हालात क्या होते? क्या किसी को जो सुविधाएं मिली हैं मिलती? मुझे तो नहीं लगता मिलती, क्योंकि आज तक मिली ही नहीं।
भाई, जब नहीं देखिए, जब वैक्सीन आया था तो लोगों ने उसका भी विरोध किया था कि ये तो बी जे पी की वैक्सीन है।
उसका विरोध किया, भाजपा की वैक्सीन है।
हाँ।
अगर इनकी सरकारें होती तो भारत में वैक्सीन बनता ही नहीं।
हम्म।
ये वहां भी घोटाला करते, विदेशों से खरीदते, वहां भी कहते आपको पैसा देकर लगवाना है। अभी तो सबने फ्री में लगवाई, पूरे देश ने लगवाई। एक सौ पैंतीस चालीस करोड़ जनसंख्या को डबल डोज लगाना, फिर बूस्टर डोज के लिए भी फ्री में देना। अब भाई इसका खर्चा कहां से आएगा? इसकी गिनती नहीं होती है। ये वैक्सीन ये विदेशों से खरीदते और भारत में हर आदमी को जबरदस्ती लगवाई जाती, क्योंकि आप वैक्सीन नहीं लगवाओगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा करके, और इतना बड़ा घोटाला होता कि आज पाकिस्तान से बुरी हालत हमारी होती।
हम्म।
तो पाकिस्तान की हालत हो गई, श्रीलंका की हो गई। कुछ दिन पहले ये लोग कह भी रहे थे कि भारत की हालत श्रीलंका जैसी होने वाली है, हुई।
मतलब गनीमत रही कि इस महामारी के दौरान देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार।
भारत का सौभाग्य है कि भारत का सौभाग्य है कि इस महामारी में भारत में ऐसी सरकारें हैं जो देश को संभाल रही हैं, देश को आगे ले जा रही हैं।
अच्छा, अब फिर से अपने मुद्दे पे आते हैं हम कि जो सरकार ने एक लाख रुपए देने का फैसला किया है और जो विरोधी पार्टियां हैं उनका कहना है कि दस करोड़ रुपए दीजिए और सभी धर्मों के तीज त्योहार की तैयारी कराइए। आप इस पे आप क्या, सरकार के इस निर्णय पर क्या कहना है?
बिल्कुल, देखिए <laughs> मौलानाओं मौलवियों को तनख्वाह मिलती, सरकारी फंड से मिलती, किसी हिंदू ने विरोध किया? अखिलेश यादव ये क्यों नहीं इन्होंने समय किया कि जितने मंदिर हैं उनके पुजारियों को भी तनख्वाह मिलनी चाहिए? उसमें नहीं याद आया इनको, नहीं याद आया।
नहीं।
कैसे याद आता? वोट की राजनीति। अब मुसलमान भी इनका साथ छोड़ रहा है क्योंकि वो जान गया है कि ये किस मिट्टी के बने हैं और ये क्या कर सकते हैं। पूरा परिवारवाद है इनका। तो जब कुछ नहीं बचा तो कुछ ना कुछ तो करेंगे।
हम्म।
भाई हमें आपका विरोध करना है, आप हंसोगे तो विरोध करेंगे, देखो हंस रहे हैं, आप रोगे तो विरोध करेंगे, देखो रो रहे हैं।
<laughs> मतलब जिनका काम ही है विरोध करना।
वो उनका काम ही वही है।
हम्म
वो पता है ना कि ये ऐसे लोग हैं जो गाड़ी पे चलते हैं और पीछे देखते हैं, फिर इनका एक्सीडेंट होता है।
हम्म। अच्छा, एक्सीडेंट की बात से हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि इस समय जो देश में, अगर यूपी से थोड़ा सा ऊपर उठ जाए तो पूरे देश भर में देखा जाए तो हिंदू धर्म को लेकर के कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है। हम ले चलेंगे आपको बागेश्वर धाम एम पी में ले चलेंगे, जहां के आप धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को जानते होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
उनको लेकर के किस तरह से लोगों ने बड़ा विरोध किया कि भाई ये तो चमत्कार दिखा रहे हैं या तो ये ढोंग है, और अगर चमत्कार है या कोई शक्ति है तो वो हमारे सामने करके दिखाएं। उन पर लोगों ने ये बड़ा आरोप लगाया। तो उस पूरे मामले को अगर आपने महसूस किया होगा, देखा होगा, तो उस पर क्या राय है आपकी कि क्या वाकई में वो कोई जादू दिखाते थे या हमारे सनातन धर्म में या ऐसे जो हमारे भगवान हैं उनमें वो शक्तियां हैं कि वो इस तरह का काम कर सकते हैं?
बिल्कुल कर सकते हैं। मानसिक शक्तियां होती हैं, आप अपने अंदर जगा सकते हैं। महर्षि व्यास ने महाभारत लिखी, ठीक है। वाल्मीकि जी ने रामचरितमानस लिखी। वाल्मीकि जी ने रामचरितमानस में पंचवटी से श्रीलंका तक का जो शॉर्टेस्ट रूट बताया है, बताओ, उन्होंने कुछ छोड़ा ही नहीं रामायण में, कोई संशय छोड़ा ही नहीं, हर चीज का उसमें जवाब है।
हम्म
वो आज भी शॉर्टेस्ट रूट है पंचवटी से श्रीलंका।
हम्म
अब वाल्मीकि जी तो कहां बैठे थे, उन्हें कैसे पता? तो एक आपके अंदर, हर व्यक्ति के अंदर उसकी अपनी इंटरनल पावर होती है। आप चाहे तो उसको जगा सकते हैं और चाहे तो सोता रहने दीजिए। अब बात करते हैं, ये लोग कहते हैं कि उस शक्ति को दिखाओ, आप देखने लायक हो भाई, उस शक्ति को देखने लायक।
हम्म
अब यहां पे हम आपको किस्सा बताते हैं
हम्म
कि बाली को वरदान मिला था कि जो भी उसके सामने आएगा उसकी आधी शक्ति बाली में चली जाएगी।
हम्म
जब भी वो सुग्रीव को मारने जाता है या जो भी होता, हजरत हनुमान जी बीच में आ जाते, ऐसा नहीं कर पाता। तो एक दिन उसने हनुमान जी को चैलेंज किया, कहा कि आओ पहले तुमसे लड़ लें, फिर हम आगे का कार्यक्रम करेंगे।
हम्म
तो हनुमान जी ने उसको समझाया, कहा कि अरे छोड़ो, रहने दो, जाओ। नहीं माना, अड़ गया, कहा नहीं हमको लड़ना है। बाद में हनुमान जी ने उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया, कहा चलो भाई कल मिलते हैं, कल फिर दो दो हाथ हो या नहीं मान रहे हो तो चलो।
हम्म
भाई तय हो गया कि अगले दिन दोनों लोगों का आमना सामना होगा, शक्ति परीक्षण हो जाएगा।
हम्म। शक्ति परीक्षण होगा।
नारद जी परेशान हो गए, बाली को समझाया, बाली ने माना नहीं। हनुमान जी के पास गए, हनुमान जी ने कहा मैं क्या करूं, यही तो लड़ने के लिए तैयार है,
हम्म।
हम क्या करें भाई, ये लड़ने को तैयार है तो हम कैसे मना कर दें। तो नारद जी ने कहा कि अच्छा, अपनी सारी शक्ति छोड़कर जाना। तो इनके तुलसीदास जी ने लिखा है ना, अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, वो तो दे सकते थे, तो इतनी पावर थी वो दे सकते थे लोगों को।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आप अपनी सब कुछ शक्तियां छोड़कर जाना, बिना पावर के जाना। तो उन्होंने कहा चलो भाई, मान लिया। सुबह जब पहुंचे, अखाड़ा लगा हुआ था, बाली कूद रहा था अखाड़े में
हम्म।
कि आज तो मैं हनुमान को भी मजा चखाऊंगा।
हम्म।
हनुमान जी ने जैसे ही पैर अखाड़े के अंदर रखा, बाली को लगा कि उसका शरीर फूलने लगा। जैसे बाली को महसूस हुआ कि शरीर फूलने लगा है, नारद जी खड़े हुए थे, उन्होंने तुरंत वहां जोर से चिल्ला के कहा कि बाली भाग।
हम्म।
बाली को कुछ समझ में नहीं आया, उसके शरीर के कपड़े फट गए, इसका इतना शरीर फूल गया। फिर उन्होंने कहा बाली जल्दी भाग यहां से। और बाली वहां से भागा, सैकड़ों मील दूर जाके एक सरोवर में कूद गया, तब जाके उसको शांति मिली। नारद जी पहुंचे और कहा कि बाली तूने गलत जगह पर पंगा लिया, वो तो मैंने कल रात को इतना कहा, वो सारी शक्तियां छोड़कर आए थे, तब आधी शक्ति तुम्हारे अंदर आई तो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाए,
हम्म। तब ये हाल है। हम्म।
और पूरी आती तो बाली का काम खत्म हो गया था। तो ये लोग कहते हैं ना कि शक्ति दिखाओ, क्या वो शक्ति के देखने लायक हो आप? हवा चलती किसी ने देखी है? नहीं देखी। हवा है, महसूस होती, आप ईश्वर को महसूस करो, शक्तियां हैं भाई, आपके अंदर शक्ति है। आप किसी चीज काम को करने जाते हैं तो आपका अंतर्मन कई बार ये कहता है कि ये काम करना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
हम्म।
हम इसको सिक्स सेंस कहते हैं, छठी इंद्रिय,
हाँ, कुछ भी आप करने जाइए तो जहन में चलता है कि ये सही है या गलत है।
सही है या गलत है। अब एक जैसे नाम सुना होगा, एक आचार्य रजनीश थे, ओशो,
हम्म। हम्म।
उनका हिप्नोटिज्म इतना तेज था कि वो दुनिया के किसी कोने से अपने शिष्यों को बुला लेते थे और उनसे कहो कि उसको, उस शक्ति को दिखाओ।
कितने लोग गए आचार्य धीरेन्द्र शास्त्री के पास, बैठे, उनका परीक्षण किया, चीजें की, सब कुछ होने के बाद दूसरा क्या कहता है, ये तो फिक्स हो गया, तो तुम चले जाओ।
हम्म। हाँ, बहुत सारे जो लाइव स्ट्रीम मीडिया थी सब वहां पर पहुंचे थे।
जैसे हाँ, जो महाराष्ट्र के एक सज्जन हैं जिन्होंने धीरेन्द्र शास्त्री के ऊपर, हाँ श्याम मानो, तो जो एलिगेशन लगाए हैं, जब उनसे कहा जाता है कि आप सामने बैठो तो सामने नहीं बैठे, सामने नहीं जाते, कैसे जाएंगे भाई?
हाँ, श्याम मानव नाम है उनका जी। हाँ। हम्म।
सामने तो वही जाएगा ना जिसके अंदर कोई। कितने न्यूज चैनल वाले गए धीरेन्द्र शास्त्री के पास, छल कपट नहीं था, गए, टेस्ट किया, चले आए, उन्होंने सर्टिफाई कर दिया, हाँ भाई ये आदमी बिल्कुल ठीक है, जो कर रहे हैं सही कर रहे हैं।
हम्म।
श्याम मानव उससे पूछो कि आप कितने लोगों को इकट्ठा कर लेते हो, क्या वो जो लाखों आदमी धीरेन्द्र शास्त्री के पास पहुंचता सब बेवकूफ है? लोग उनके उनको फॉलो करते हैं, उनको मानते हैं। आप जाइए, अगर इस तरह की बात है तो आप जाइए, उनके पंडाल में जाइए, उनके मंच पर जाइए और उनको गलत साबित करिए। इतनी हिम्मत नहीं है। बस ये दूर से बात करें, जैसे हाथी एक चलता है गांव में, आपने देखा होगा, हाथी आता है तो गांव के सारे कुत्ते भौंकने लगते हैं, वो हाथी के पास नहीं जाते हैं, दूर से भौंकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसको हाथी से दिक्कत है, कुत्तों को नहीं। हाथी चला जा रहा, कुत्तों को हाथी से कोई दिक्कत नहीं है। कुत्तों को इस बात से दिक्कत है कि इतने लोग इकट्ठा हो गए, हाथी के आगे हाथ जोड़ रहे हैं, हमारा क्या होगा,
<laughs> ईर्ष्या।
ईर्ष्या। तो जब अभी आप देखते होंगे, अभी राहुल गांधी की भारत यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा इन्होंने की, क्या की भगवान जाने।
भारत जोड़ो यात्रा जी।
अब राहुल गांधी हिंदुज्म की, हिंदुत्व की व्याख्या करते हैं, उन्हें शायद पता ही नहीं कि हिंदुत्व होता क्या है, हिंदू क्या यही नहीं पता, सनातन के बारे में जानते नहीं।
कहते हैं वो, उनका तो कहना है कि मतलब लोग कहते हैं या बी जे पी वाले आर एस एस वाले कहते हैं कि जय श्री राम, जय सिया राम नहीं बोलते हैं।
अरे हमें बोलना है, हम जय श्री राम बोले, जय सिया राम बोले, सीता सीता बोले, राधे राधे बोले, राधे कृष्ण बोले। अरे ये बताने वाले आप कौन होते हैं? तो ऐसे लोग जिन्हें भारत के बारे में पता नहीं है, सनातन के बारे में पता नहीं है, वो ज्ञान देने लगते हैं। तो इनसे सीधा है कि भाई अपना ज्ञान रखो अपने पास। जनता को, भारत की जनता को, जनमानस को सब पता है कि कौन कितना बड़ा सनातनी है और कौन कितना बड़ा देशभक्त है। हम सनातनी हैं, हम उस मांग को, उस परिवर्तन को एक्सेप्ट करते हैं। विश्व में अगर कहीं भी किसी को सुरक्षित रहना है, वो हिंदुओं के साथ रहे, वो हमेशा सुरक्षित रहेगा। अगर भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करते हैं तो सबके लिए जगह है, हम किसी को मना नहीं करते।